हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका फिर से एक बार आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ आपके अपने Uday Batch में। और बच्चों आज आ गए हैं हम लोग हमारे लेक्चर नंबर 24 के ऊपर और हम लोग करने वाले हैं हमारे एपीजे अब्दुल कलाम की लाइफ के ऊपर बेस्ड एक चैप्टर जिसका नाम है बच्चे my childhood. तो my childhood doctor APJ Abdul Kalam की लाइफ पर उनकी ऑटोबायोग्राफी का यानी उनकी आत्मजीवनी का एक छोटा सा हिस्सा है जिसके अंदर हम उनके चाइल्डहुड के बारे में और उनकी लाइफ कैसे बीती, उनके दोस्त कौन थे, क्या-क्या चीज़ों ने उन्हें इंस्पायर किया इस लेवल तक पहुंचने के लिए, वो सब हम लोग इस चैप्टर के द्वारा डिस्कस करेंगे। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर को जिसका नाम है my childhood, that is मेरा बचपन। तो बच्चे ये स्टोरी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ये स्टोरी है किनकी? ये स्टोरी है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की। आप लोगों को बच्चे एक चीज़ का खास ध्यान रखना है कि वही हमारे स्टोरी के नैरेटर हैं, यानी वही हमारे स्टोरी के सुनाने वाले हैं। तो यहाँ पर आई किन के लिए यूज़ किया जा रहा है? यहाँ पर ये आई अब्दुल कलाम जी के लिए यूज़ किया जा रहा है। तो वो कहते हैं I was born in a family into a middle class Tamil family. वो कहते हैं मैं कहाँ पैदा हुआ? मैं एक सिंपल सी मिडिल क्लास तमिल फैमिली में पैदा हुआ in the island town of Rameswaram. कहाँ पर? आइलैंड टाउन ऑफ रामेश्वरम, यानी एक ऐसा टाउन जो चारों तरफ पानी से घिरा हुआ था, आइलैंड टाउन था। रामेश्वरम जगह थी जहां पर वो पैदा हुए। In the erstwhile state of Mahara of Madras, यानी कहाँ पर? The old state of Madras. पहले मद्रास में बहुत सारी साउथ इंडियन स्टेट्स आया करते थे, उस पूरे को मद्रास कहा जाता था। तो उस समय पर वो वहां पर पैदा हुए। तो बताते हैं मेरे father Jainulabdeen had neither much formal education nor much wealth. वो कहते हैं ना तो मेरे फादर जिनका नाम था जैनुलाब्दीन, ना तो उनके पास कोई बहुत ज़्यादा एजुकेशन थी और ना ही बहुत ज़्यादा पैसे, लेकिन इन सब चीज़ों की डिसएडवांटेज, इन सब चीज़ों की कमियों के बावजूद भी ही पोजेस्ड ग्रेट इनेट विजडम। वो कहते हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा समझदारी, बहुत ज़्यादा विजडम था, बहुत ज़्यादा दिमाग था जो बचपन से उन्होंने पाया था, और साथ ही साथ a true generosity of spirit, और दिल से वो बहुत अच्छे थे। ठीक है, वो काफ़ी दिल से अच्छे इंसान थे, उनका नेचर बहुत अच्छा था, स्वभाव बहुत अच्छा था उनका, उनके नेचर में उदारता बहुत ज़्यादा थी। He says he had an ideal helpmate in my mother, और वो कहते हैं उनकी साथी, उनके जीवन साथी के रूप में उनको मेरी मदर मिली थी जिनका नाम था आशी अम्मा। He says मुझे ये नहीं पता कि एग्जैक्टली कितने लोगों को वो हर दिन खाना खिलाया करती थी, लेकिन I am very sure कि मेरे घर में बाहर से आकर खाने वाले लोग ज़्यादा थे एज कंपेयर्ड वो सारे मेंबर्स जो मेरी खुद की फैमिली के हों। Which means उनकी मदर वॉज वेरी गुड, ठीक है, was a very good lady, बहुत ही चैरिटेबल लेडी थी कि घर के अंदर जितने भी लोग हों कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो लोगों को बाहर से बुला बुला कर अपने घर में खाना खिलाया करती थी कि किसी कोई भी इंसान उनके घर के आसपास कहीं भूखा ना रह जाए। He says मैं अपने भाई बहनों में से कोई ए, में एक था, अ शॉर्ट बॉय, हाइट में छोटे, विद रादर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक, और देखा जाए तो अपने भाई बहनों से थोड़े से अलग दिखने वाले थे, अपने पेरेंट्स से थोड़े से अलग दिखने वाले थे। Born to tall and and handsome parents. He says मेरे मम्मा पापा बहुत लंबे और बड़े हैंडसम थे, लेकिन उनके मुताबिक या उनके कंपैरिजन में मैं उनसे बिल्कुल अलग दिखता था। मैं छोटी सी हाइट का और उनके जैसा बिल्कुल भी नहीं था। We lived in our ancestral house, वो कहते हैं हम अपने पुश्तैनी घर में रहा करते थे, जो which was built in the middle of the nineteen century, जो 19वीं सदी के मध्य में बना था, यानी 1850 के करीब उनका वो घर बना था और वो अपने पुश्तैनी घर के अंदर ही रहा करते थे। It was a fairly large pucca house. अब वो कहते हैं कि भले ही बहुत ज़्यादा पैसा नहीं था, लेकिन जिस घर में हम रहते थे वो कम से कम एक पक्का घर तो था, जो लाइमस्टोन और ब्रिक का बना हुआ था। लाइमस्टोन एक तरीके का बेटा चूना पत्थर कहते हैं जिसे। ऑन द मॉस्क, कहाँ पे घर था? मॉस्क स्ट्रीट पर इनका घर हुआ करता था रामेश्वरम में। वो कहते हैं my austere father used to avoid all inessential comforts and luxuries. He says मेरे जो पापा थे वो सारी के सारी तपस्वी फादर कह सकते हैं या कह सकते हो कि डाउन टू अर्थ, मेरे जो डाउन टू अर्थ फादर थे उन्हें ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा शानो शौकत बढ़ा चढ़ाकर नहीं चाहिए था। इसे जो चीज़ें इनएसेंशियल हैं, जो चीज़ें नॉट इम्पॉर्टेंट हैं, वो चीज़ें उनको अपनी ज़िंदगी में चाहिए ही नहीं। इसे उन्हें कोई कंफर्ट, कोई लग्जरीज नहीं चाहिए, जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है ज़िंदगी में, जिनके बिना काम चलाया जा सकता है, पापा उन सब चीज़ों के बिना काम चला लिया करते थे। वो कहते हैं लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी जो भी हमारी नीड्स थी, जो भी चीज़ें ज़रूरत की थी, वो सब हमें दी जाती थी घर में। ज़रूरत की चीज़ पर हमें कभी भी रोका नहीं गया। In terms of food, medicine या क्लोथ्स, हमने कभी भी किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं करी। मतलब ज़रूरत की चीज़ों में पापा ने कभी पीछे हाथ नहीं हटाया, लेकिन जो चीज़ें फालतू की थी, जो चीज़ें एवं ही थी, उनमें कभी भी उन्होंने पैसा भी नहीं लगाया। In fact I would say mine was a very secure childhood. वो कहते हैं मैं ये कहता हूँ कि मेरा चाइल्डहुड बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड था, मेरा चाइल्डहुड बहुत ज़्यादा अच्छा था, बहुत मटीरियली एंड इमोशनली, इमोशनली भी और मटीरियली भी मेरा जो चाइल्डहुड था वो बहुत ज़्यादा अच्छा था। The second world war broke out in 1939. He says उस समय पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुई वो 1939 का टाइम था, जब मैं सिर्फ आठ साल का था। यानी वो कब पैदा हुए थे, उनका बॉर्न ईयर क्या था? उनका बॉर्न ईयर था बच्चे 1931, 1931 में इनका जन्म हुआ था।
He says, For reasons I have never been able to understand, a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market. He says, उस समय जब वॉर हुई, मुझे नहीं पता कि क्यों, लेकिन टैमराइंड सीड्स यानी इमली का जो डिमांड था वो मार्केट में बढ़ जाता है, ठीक है, it increase in the market. नहीं पता कि ऐसा क्यों हुआ, लेकिन मार्केट में इमली की डिमांड जो थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। I used to collect the seeds and sell them to provision shop on Mosque Street. वो कहते हैं मैं उन इमली को इकट्ठा किया करता था और एक किराने की शॉप पर जाकर बेच के आया करता था। मेरे दिन की collection would fetch me a princely sum of one anna. He says, और एक दिन में ये काम कर कर मैं एक अन्ना कमा लिया करता था और उस समय पर मेरे लिए ये amount was a princely sum. He says बचपन में तो एक अन्ना भी मेरे लिए बहुत बड़ा अमाउंट हुआ करता था। तो he says इस तरीके से मैं पैसा कमा लेता था कभी कभी। फिर वो बताते हैं मेरे ब्रदर इन लॉ यानी मेरे जीजा जिनका नाम था जलालुद्दीन would tell me stories about the war which I would uh, which I would later attempt to trace in the headlines of the Dinamani. उसके बाद वो कहते हैं कि जब मैं अपने ब्रदर इन लॉ जलालुद्दीन के साथ बैठा करता था तो वो मुझे वॉर की अलग अलग स्टोरी सुनाया करते थे और फिर उन वॉर की स्टोरीज की सच्चाई को मैं हेडलाइंस में फाइंड आउट किया करता था। मैं देखने की कोशिश करता था कि जो मुझे इन्होंने बताया वो कहाँ पर लिखा है न्यूज़पेपर में, यानी वो हर चीज़ को डबल चेक करने की कोशिश करते थे। वो कहते हैं हमारा एरिया वॉज आइसोलेटेड, मतलब पूरे टाउन से अलग था, पिछड़ा हुआ था, was completely unaffected by war. इसे इस दुनिया में वॉर चल रही थी लेकिन हमारे यहाँ पर वॉर का कोई भी असर नहीं था। लेकिन जब इंडिया को फोर्स किया गया एलाइड फोर्सेस को ज्वाइन करने के लिए, यानी अमेरिका रशिया को ज्वाइन करने के लिए वॉर में, ही सेज हमारे पूरे के पूरे देश में एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी लगा दी गई। ही सेज और उसके बाद हमें लगा कि हाँ सच में वर्ल्ड वॉर चल रही थी। वो कहते हैं सबसे पहली कैजुअलिटी, सबसे पहली दुर्घटना जो आई, या सबसे पहली आप कह सकते हो कि प्रॉब्लम जो हम लोगों ने फेस करी वो ये थी कि हमारे स्टेशन पर सस्पेंशन, मतलब आप, आप कह सकते हो कि स्टॉप कर दिया गया इस चीज़ को कि पहले इनके यहाँ पर रामेश्वरम स्टेशन के ऊपर ट्रेन यूज टू स्टॉप, ठीक है, रामेश्वरम स्टेशन के ऊपर पहले ट्रेन रुका करती थी, लेकिन अब वॉर होने के कारण उन लोगों ने मना कर दिया कि आप इस स्टेशन के ऊपर अब ट्रेन नहीं रोकोगे। तो वो कहते हैं सबसे पहली चीज़ जो सबसे पहली प्रॉब्लम हमने यहाँ पर फेस करी वो ये थी कि रामेश्वरम स्टेशन के ऊपर ट्रेन ने रुकना बंद कर दिया था। अब जो ट्रेन थी उसी में से न्यूज़पेपर्स आया करते थे। अब वो कहते हैं अब न्यूज़पेपर्स चलती हुई ट्रेन से लोग गिरा देते थे पकड़ने के लिए और हमें उन न्यूज़पेपर्स को पकड़ना पड़ता था जो जाती थी रामेश्वरम से धनुषकोडी तक। अब वो कहते हैं newspaper now had to be bundled and thrown out from the moving train on the Rameswaram road between Rameswaram and Dhanushkodi. पहले ट्रेन रुकती थी तो जो न्यूज़पेपर सेलर्स थे वो जाकर न्यूज़पेपर लेके आ जाया करते थे, लेकिन अब लोग क्या जो न्यूज़पेपर्स बेचने वाले जो प्रेस से लेकर आते थे इनके टाउन तक न्यूज़पेपर, because एक आइलैंड टाउन था, कोई मेन टाउन से इनका कनेक्शन नहीं था, तो वो लोग क्या करते थे, वो लोग न्यूज़पेपर को बंडल करके अब चलती हुई ट्रेन से यहाँ पर फेंका करते थे। एंड पीपल जितने भी न्यूज़पेपर सेलर्स थे वो इसको पकड़ के न्यूज़पेपर्स लोगों में बांट दिया करते थे। वो कहते हैं इसी वजह से मेरा जो कज़न था शमसुद्दीन, जो न्यूज़पेपर्स बांटा करता था रामेश्वरम में, उसे एक हेल्पिंग हैंड चाहिए था, बेसिकली उसे एक हेल्पर चाहिए था कि कोई ना कोई उसके साथ मिलकर वो न्यूज़पेपर बंडल पकड़ने में कैच करे। ही सेज और नेचुरली उनको लगा कि मैं वो काम कर सकता हूँ, तो उन्होंने मेरे को बोला कि तुम क्यों नहीं मेरी हेल्प करते। ही सेज और इसी वजह से मैं अपने भाई के साथ काम करने लगा और यहाँ पर शमसुद्दीन ने मुझे पहली बार मेरी पहली दिहाड़ी कमाने में हेल्प करी। ही सेज मेरी पहली कमाई मेरे को यहीं से आती है। अब दिमाग में सवाल आता है कि मैम ठीक है, आपने मगर बोला कि वो तो टैमराइंड सीड्स बेचकर, इमली बेचकर भी पैसे कमा रहे थे, लेकिन बेटा वेज होता है दिहाड़ी जो हर दिन मिलती है आपको, वो मे बी कभी मिल गई, कभी नहीं मिली, कभी आ गया, कभी नहीं आया, लेकिन एक प्रॉपर वेज, एक दो रुपए नहीं, ढंग का पैसा इन्होंने कहाँ से कमाया? जब इन्होंने न्यूज़पेपर्स अपने भाई के लिए पकड़ने शुरू करे। हाफ अ सेंचुरी लेटर, यानी वो कहते हैं 25 साल बाद, 25 years later, I can still feel that the surge of pride in earning my own money for the first time. Mrs 25 साल बाद भी मुझे वो प्राउड फीलिंग, आप कह सकते हो कि, आप कह सकते हो कि डीप फीलिंग ऑफ प्राइड की वो जो you know दिल के अंदर वो जो एक खुशी की भावना होती है, ही सेज आज भी मैं वो महसूस कर सकता हूँ जब मैं याद करता हूँ कि मैंने न्यूज़पेपर्स खुद जाकर पकड़े थे और वो न्यूज़पेपर्स खुद उठाए थे। वो कहते हैं हर इंसान कुछ ना कुछ इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ पैदा होता है, यानी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसको अपने पेरेंट्स से विरासत में मिलती हैं, जो चीज़ माँ बाप में थी वो बच्चों में भी आती है। और जब वो एक स्पेसिफिक सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन में रहते हैं, यानी जब वो एक सोसाइटी में रहते हैं, एक सामाजिक आर्थिक स्थिति में रहते हैं, तो वो नेचर उसके हिसाब से बदल जाता है और उनकी इन्वायरमेंट के हिसाब से। And trained in certain ways by figures of authority. और इंसान का नेचर इस चीज़ पर भी डिपेंड करता है, उसके नेचर में क्या-क्या चीज़ें आनी है, क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, वो इस पर भी डिपेंड करता है कि वो घर में किन के साथ रहता है, उसके फिगर्स ऑफ अथॉरिटी क्या है, उसको कंट्रोल करने वाले कौन है। He says, मैंने अपनी फैमिली से इनहेरिट किया है, विरासत में ली है ऑनेस्टी, पापा से ऑनेस्टी और self discipline from my father, and अपनी मदर से मैंने ली है फेथ इन गुडनेस, और मम्मी से मैंने लिया है अच्छाई में विश्वास और डीप काइंडनेस, और हर एक इंसान के साथ अच्छे रहो। He says, और मेरे भाई बहनों में भी ये सेम क्वालिटीज़ हैं। अब उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जहां पर वो अपने तीन क्लोज फ्रेंड्स के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं स्कूल में मेरे तीन क्लोज फ्रेंड्स हुआ करते थे जिनका नाम था रामानाथा शास्त्री, अरविंदन और शिवा प्रकाशन। याद रखेंगे बच्चे आप लोग इन तीनों के नाम्स को, वो नेम्स को। वो कहते हैं बचपन में मेरे तीन दोस्त हुआ करते थे, रामानाथा शास्त्री, अरविंदन और शिवा प्रकाशन।
ये सारे बॉयज़ जो थे ये ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली से आते थे, यानी आप कह सकते हो टिपिकल ब्राह्मण फैमिली से आते थे, बिल्कुल पुरातन ख्यालों वाले हिंदू फैमिली से आते थे और ब्राह्मण फैमिलीज थी। और एपीजे अब्दुल कलाम जो थे वो एक मुस्लिम थे। As children, none of us felt any difference among ourselves because of our religious differences and upbringing. He says, लेकिन बचपन में हम में से किसी को भी कभी इस चीज़ का डिफरेंस नहीं महसूस हुआ कि हम लोग अलग-अलग रिलीजन से हैं, हम लोग अलग-अलग फैमिलीज से हैं, हमारा पालन पोषण अलग तरीके से किया गया है, ऐसे नहीं। हमने कभी भी ज़िंदगी में इन चीज़ों को महसूस नहीं किया, हमने ये इमोशंस कभी भी फील नहीं। इनफैक्ट वो बताते हैं रामानाथा शास्त्री जो सन ऑफ पाक्षी था, यानी पाक्षी होते हैं बच्चे हेड प्रीस्ट, यानी हेड पंडित जो होते हैं, जो आपके सबसे बड़े पंडित होते हैं, वो महानायक जिन्हें कहते हैं, जिनका नाम था लक्ष्मणा शास्त्री, वो तो उन्हीं के बेटे थे जो हाई प्रीस्ट होते हैं मंदिर के। इसे उसके बावजूद भी वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे। उसके बाद उनके जो दोस्त थे उन्होंने भी प्रीस्टहुड अपना लिया, यानी वो भी पंडित बन गए रामेश्वरम टेम्पल के अंदर अपने फादर के बाद। अरविंदन जो उनके दूसरे दोस्त थे उन्होंने ट्रांसपोर्ट का बिजनेस खोल लिया और जो लोग पिलग्रिम्स पे, यानी जो लोग यात्राओं पर निकलते थे, जो लोग, अ, बेसिकली तीर्थ यात्राएं कराते थे, ठीक है, जो लोग क्या कराते थे, जो लोग तीर्थ यात्रा कराते थे, उनकी ट्रैवल का बिजनेस उन्होंने खोल लिया। और तीसरा दोस्त था उनका शिवा प्रकाशन, वो क्या बन गया, उन्होंने कैटरिंग कॉन्ट्रैक्टर बन गए, यानी वो खाना सप्लाई करने वाले बन गए रेलवेज के लिए। यानी हर इंसान, इनके सारे फ्रेंड्स जो थे वो कहीं ना कहीं जाकर अपनी लाइफ में सेटल हो चुके थे और हर इंसान एक अच्छी खासी लाइफ जी रहा था, अच्छा खासा पैसा कमा रहा था। अब वो बताते हैं उन सालों में हमारे वहाँ पर एनुअल श्री सीतारामा, अ, कल्याणम सेरेमनी होती थी। कल्याणम मतलब मैरिज, तो वहाँ पर इनके गांव में सीतारामा कल्याणम सेरेमनी होती थी जिसके अंदर फैमिली बोट्स को अरेंज करा करती थी एक स्पेशल प्लेटफॉर्म पे, जिसमें भगवान की मूर्तियां रखी जाती थी, lord from the temple to the marriage site, और वहाँ बीच में उस रिवर के, सॉरी उस तालाब के बीच में वो शादी हुआ करती थी, uh, situated in the middle of the pond, जिसे रामा तीर्था कहा जाता था। और वो कहते हैं कि वहाँ पर जिनकी भी शादी होती थी वहाँ पर वो भगवान जी की मूर्ति को पानी के बीच में रखकर शादी करवाई जाती थी। और वो बताते हैं कि ये हमारे ही विलेज के पास, हमारे ही घर के पास हुआ करता था। और वो कहते हैं कि ये चीज़ इमेजिन करो कि हम लोग मुस्लिम्स थे लेकिन फिर भी हमें कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं किया गया ये बोलकर कि ये तो गलत है, आप यहाँ नहीं कर सकते। ही सेज इनफैक्ट हम लोग ही वो मूर्तियाँ बना बना कर उनको दिया करते थे। तो वो कहते हैं कि इतना हार्मनी, इतना मेलजोल हमारे लोगों में हुआ करता था। फिर वो बताते हैं events from the Ramayana and from the life of prophet were the bed time stories my mother and grandmother would tell my children in our fam, me and the children in our family. अब वो कहते हैं भले ही वो रामायण की कहानी हो या प्रॉफिट की कहानी हो, हमने सारी कहानियां रात को हमारी दादियों नानियों से सुनी है। इसे हम लोगों ने कभी भेदभाव किया ही नहीं कि कौन हमें कैसी कहानियां सुना रहा है, हमारे लिए सारी कहानियां बराबर थी, हमने कभी भी किसी के बीच में कोई भी भेदभाव नहीं किया। He says लेकिन जैसे हम भेदभाव नहीं करते, ज़रूरी नहीं है कि दुनिया भी बिल्कुल वैसी हो। He says एक दिन की बात है, जब मैं अपनी पांचवी कक्षा में था, रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल में एक नए टीचर हमारी क्लासरूम में आते हैं। वो कहते हैं कि हमारे स्कूल में एक नए टीचर आते हैं। मैं उस समय पे अपनी कैप पहना करता था, जिससे पता लगता है कि वो एक मुस्लिम थे। And I always sat in the front row next to Ramanatha Shastri. मैं अपने बेस्ट फ्रेंड रामानाथा शास्त्री के साथ पहली रो में बैठा करता था, जो सेक्रेड थ्रेड पहनता था, जो बेसिकली जनेऊ पहनता था दिखाने के लिए कि वो हिंदू है। The teacher could not stomach a Hindu priest's son sitting with a Muslim boy. अब टीचर इस बात को हजम नहीं कर पाया कि एक हिंदू पाक्षी का बेटा एक मुस्लिम लड़के के साथ बैठा है और उन्होंने इस बच्चे को यानी हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को बोला कि तुम उठो और लास्ट के पीछे जाकर बैठ जाओ। अब वो कहते हैं in accordance with our social ranking कि हिंदू सबसे आगे रहेंगे और उनके हिसाब से मुस्लिम सबसे पीछे रहेंगे इस चैप्टर के हिसाब से। तो वो कहते हैं जैसे वो न्यू टीचर ने दिमाग में बनाया, उन्होंने बोला कि भैया सबसे आगे बैठेंगे हिंदू और जितने भी मुस्लिम बच्चे हैं वो क्लास के लास्ट में बैठेंगे। तो ज़बरदस्ती यहाँ से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को उठाया गया और बोला गया कि तुम उठो और जाके क्लास के लास्ट में बैठो, तुम्हें आगे बैठने का कोई भी हक नहीं। ने बोला go and sit on the back bench. तो यहाँ पर वो बताते हैं कि मुझे तो बड़ा बुरा लगा कि मुझे रामानाथा शास्त्री मेरे बेस्ट फ्रेंड से दूर कर दिया और रामानाथा शास्त्री को भी बुरा लगा कि वो भेदभाव जब हमने कभी नहीं किया तो आपने ये भेदभाव हमारे साथ क्यों किया। He looked utterly downcast as I shifted to my seat in the last row. तो उसका दोस्त जो थे वो बड़े दुखी दिख रहे थे उनके दोस्त कि भैया मेरे दोस्त को लास्ट सीट पर बैठने के लिए क्यों भेज दिया, ऐसी क्या परेशानी थी। तो ये वो बताते हैं कि उनकी जो इमेज थी रोने की, ठीक है, वो कहते हैं उनकी जो वो शक्ल थी रोने वाली, जब मेरे को लास्ट रो में शिफ्ट किया गया, इसे उस चीज़ का एक बहुत ही गहरा गहरा प्रभाव मेरे ऊपर आज भी है, मैं आज भी उस प्रभाव से बाहर नहीं आ पाया हूँ। आफ्टर स्कूल ही सेज, जब हम ही सेज जब हम घर गए और हमने हमारे पेरेंट्स को बताया कि ऐसा ऐसा हमारे साथ स्कूल में हुआ है, तो लक्ष्मणा शास्त्री, याद रखो जो पाक्षी थे मंदिर के, वो टीचर के पास जाते हैं और हमारी ही प्रेजेंस में टीचर को बोलते हैं कि देखिए टीचर जी, जो हरकत आपने करी है, ये जो जहर आप फैला रहे हैं लोगों के मन में कि भैया हिंदुओं को आगे रखो, मुस्लिमों को पीछे रखो, ये जो इनइक्वालिटी, ये जो भेदभाव आप कर रहे हैं, ये जो कम्युनल इंटॉलरेंस आप बढ़ा रहे हैं लोगों में कि लोगों को एक दूसरे के खिलाफ भड़का रहे हैं, ये बच्चों के दिमाग से जो आप हरकतें कर रहे हैं, बच्चों को ये जो चीज़ें सिखा रहे हैं कि ये आगे, ये ऊपर, ये नीचे, ये ऐसा, ये वैसा, ही सेज ये बहुत ज़्यादा गलत है, ये काम जो आप कर रहे हैं ये बहुत ज़्यादा गलत है और हम इस चीज़ को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते।
और वो कहते हैं कि देखो, या तो आप इस बच्चे से माफ़ी मांगो या फिर इस आइलैंड और इस स्कूल को छोड़कर चले जाओ। अब यहाँ पर जब टीचर ये सुनते हैं कि उन्हें या तो माफ़ी मांगनी है या स्कूल छोड़ के जाना है, तो वो अपनी गलती रियलाइज़ करते हैं, रिग्रेट करते हैं अपने बिहेवियर के लिए और बोलते हैं सॉरी सॉरी बोलते हैं और वहाँ पे उस उनको माफ़ी, उनसे माफ़ी मांगते हैं। But the strong sense of conviction Lakshmana Shastri conveyed ultimately reformed the young teacher. और वो कहते हैं लेकिन ये जो कन्विक्शन, ये जो विश्वास था हमारे लक्ष्मणा शास्त्री के अंदर देखकर, यही वो चीज़ थी जिसने हमारे प्रीस्ट, सॉरी, जिसने हमारे टीचर के मूड को चेंज करके रख दिया। और वो यंग टीचर ये चीज़ समझ गए कि बच्चों में ये चीज़ जो वो डालने की कोशिश कर रहे हैं, जो फूट वो डालने की कोशिश कर रहे हैं, वो बिल्कुल गलत है, ये चीज़ उनको नहीं करनी चाहिए। अब आगे देखते हैं बच्चे, ऑन अ होल अगर देखा जाए तो जो छोटी सी सोसाइटी थी रामेश्वरम की, वो बहुत ज़्यादा रिजिड थी, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थी अपने segregation of different social groups को लेकर कि मतलब भैया हिंदू है तो वो हिंदू में ही रहेगा, मुस्लिम है तो वो मुस्लिम में ही रहेगा। भले ही ये लोग उतना चीज़ों को ना माने, लेकिन पूरी सोसाइटी के अंदर ये जो डिफरेंसेस थे ये बहुत ज़्यादा क्लियर थे कि हिंदू अलग और मुस्लिम अलग। हाउएवर मेरे साइंस टीचर वो बताते हैं, जिनका नाम था शिवा सुब्रमण्यम अय्यर, वो वो भी एक ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली से आते थे और उनकी वाइफ बड़ी कंजर्वेटिव थी, मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा विद्रोही थी, बड़ी ही रूढ़िवादी वाइफ थी उनकी, बड़े ही पुराने ख्याल वाली उनकी पुराने ख्याल वाली उनकी वाइफ थी, बिल्कुल ज़मीन पर बैठकर खाना खाना, अपने रिलीजन की बहुत इज्जत करना और बाकी रिलीजन की इज्जत ना करना। तो समथिंग ऑफ अ रिबेल कि भैया नहीं, मैं तो भैया बहुत पक्की हूँ। उन्होंने बहुत कोशिश करी है सोशल बैरियर्स को, इन डिफरेंसेस को ख़त्म करने की सोसाइटी में से, ताकि लोग जो हैं वो अलग-अलग बैकग्राउंड के मिल के एक दूसरे के साथ रह सके, ताकि वो लोग एक अच्छी ज़िंदगी व्यतीत कर सकें। और उसी चीज़ को करने के लिए वो उनके साथ बहुत लंबा लंबा समय व्यतीत किया करते थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के साथ। He used to spend hour with me and would say, Kalam, मैं चाहता हूँ कि तुम अपने आप को डेवलप करो ताकि तुम भी इन हाईली एजुकेटेड लोगों के बराबर आ सको और इन बड़ी-बड़ी सिटीज़ में जा सको। और ऐसे ही बातों बातों में एक दिन उन्होंने इनको अपने घर पे डिनर के लिए बुला लिया कि एक दिन तुम एक काम करो, मेरे घर पे डिनर के लिए आ जाओ। जब उनकी वाइफ को ये पता लगता है कि उनके घर के अंदर एक मुस्लिम बच्चा खाना खाने के लिए आने वाला है, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती हैं कि भैया मैंने तो मेरा मेरा किचन इतना रिचुअली प्योर है, मैंने कभी भी you know कुछ भी अपने किचन में नहीं बनाया ऐसा जो ये लोग खाते हैं, मतलब वट एवर इट इज़ कि भैया वो मांस मीट खाएंगे, तो मैंने अपने किचन में, पवित्र किचन में, सात्विक किचन में ऐसे लोगों को मैं आने नहीं दूंगी, ऐसा उन्होंने बोला।
उन्होंने बोला कि मैं इस चीज़ के बिल्कुल विरुद्ध हूँ, मैं नहीं आने दूंगी, आप जो मर्जी कर लीजिए। उन्होंने बोला कि मैं इन्हें अपने किचन में खाना नहीं दूंगी। तो शिवा सुब्रमण्यम अय्यर जो इस चीज़ से बिल्कुल भी विचलित नहीं हुए थे, उन्होंने ना तो अपनी वाइफ को गुस्से से देखा और ना ही उन्हें कुछ बोला। लेकिन जब उन्हें रियलाइज़ हुआ कि क्योंकि एपीजे अब्दुल कलाम के लिए उन्हें कुछ करना है, चैरिटी बिगिंस एट होम, बदलाव की शुरुआत घर से ही होती है, तो उन्होंने खुद अपने हाथ से उन्हें खाना खिलाया और उनके साथ खुद बैठकर खाना खाया, टू शो इक्वालिटी, दिखाने के लिए कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सब लोग बिल्कुल बराबर होते हैं। उनकी वाइफ ने जब उन्हें देखा तो वो देखती रह गई उन्हें और वो इस चीज़ में समझ नहीं पाई कि ये क्या हुआ है। और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बड़े दुखी हो जाते हैं और वो ये भी बोलते हैं कि मैं यही सोच रहा था कि उन्होंने मेरे में ऐसा क्या डिफरेंस ऑब्जर्व किया कि मैं कैसे खाता हूँ, मैं कैसे पीता हूँ या मैं कैसे फ्लोर साफ करता हूँ, मेरे में कोई डिफरेंस नहीं है, ये डिफरेंस यहाँ पर है, ये डिफरेंस देखने में नहीं है। और इसे जब मैं उनका घर छोड़कर जा रहा था तो शिवा सुब्रमण्यम अय्यर ने मुझे बोला कि आप फिर अगले हफ्ते मेरे घर पर खाना खाने के लिए आना। He says, और अगले हफ्ते जब मैंने थोड़ा हेजिटेट किया कि अब आज ही आप देख लीजिए कि मैम कि सर आपकी वाइफ ने कैसा रिएक्ट किया है, मैं अगले हफ्ते आपके घर में कैसे आ जाऊं, तो उन्होंने मुझे बिना अपसेट हुए बोला कि एक बार जब तुम सोसाइटी में सिस्टम को बदलने के बारे में सोच लेते हो तो ऐसी प्रॉब्लम्स को का सामना तुम्हें करना पड़ता है और कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम अगले हफ्ते मेरे घर में फिर आओ। तो अगले हफ्ते जब वो उनके घर में खाना खाने के लिए फिर जाते हैं तो इस बार उनकी वाइफ खुद उन्हें किचन में लेकर जाती है और अपने हाथों से उन्हें खाना खिलाती है। यानी भले ही कहते हैं ना कि बदलाव की शुरुआत घर से होती है, और ये चीज़ शिवा सुब्रमण्यम अय्यर ने ट्रू पॉइंट करके दिखा ही दी कि जो बदलाव की शुरुआत होती है वो घर से ही होती है। अब उस टाइम तक आते आते बच्चे इंडिया जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी वो ख़त्म हो जाती है, 1942 की बात है ये, और इंडियाज़ फ्रीडम वाज इमिनेंट। और उस समय बहुत ही क्लियरली पता लग रहा था कि इंडिया जो है वो बहुत जल्दी आज़ाद होने वाला है, इंडियंस अपना खुद का इंडिया बनाएंगे, गांधी जी ने बताया था। और पूरी कंट्री के अंदर एक खुशियों की उम्मीद की एक लहर छा गई थी, एक अननोन ऑप्टिमिज्म, अननोन पॉजिटिविटी छा रखी थी कि भैया अब तो हमारा देश बहुत जल्दी आज़ाद होने वाला है और हम लोग हमारी ज़िंदगी अपने हिसाब से जी पाएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने अपने फादर से परमिशन मांगी कि पापा अब तो देखिए देश भी आज़ाद होने वाला है, क्या मैं अपनी आगे की स्टडी के लिए रामेश्वरम छोड़ के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स जो रामनाथापुरम में है वहाँ जाकर पढ़ सकता हूँ। तो यहाँ पर उनके पापा ने सोच सोच में बोला, सोचते सोचते बोला कि Abul, I know you have to go away to grow. वो कहते हैं मैं जानता हूँ कि तुम्हें अगर आगे बढ़ना है ज़िंदगी में तो उसके लिए तुम्हें यहाँ से जाना पड़ेगा। और यहाँ पर वो खालिल गिबरन की एक कोट को you know बोलते हैं, खालिल गिबरन एक राइटर था, उनके एक लाइन को वो बोलते हैं कि does the seagull not fly across the sun alone and without a nest. He says क्या एक सीगल, एक पंछी हवा में उड़ता नहीं है क्या अपना खुद का घर बनाने के लिए? और वो कहते हैं, वो खालिल गिबरन बोलते हैं कि your children are not your children, खालिल गिबरन का कहना है कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे नहीं हैं, they are the sons and daughters of life longings. वो अपनी खुद की मर्जी के मालिक हैं, वो अपनी खुद की ज़िंदगी के डिज़ायर्स के मालिक हैं। उनकी भी तो कुछ इच्छाएं हैं, उनकी भी तो कुछ प्रेरणाएं हैं जिनको वो पूरा करना चाहते हैं। तो आपके बच्चे एक हद तक आपके हैं, आपका काम है उन्हें एक अच्छी ज़िंदगी देना, लेकिन जब आप उन्हें वो ज़िंदगी दे देते हैं उसके बाद वो ज़िंदगी उनकी है कि वो उसे कैसे हैंडल करते हैं। They come through you but not from you, he says. वो आपसे आते हैं लेकिन आप ज़िंदगी भर उनके पालनहार नहीं रहेंगे, उनकी खुद की ज़िंदगी है, आप उन्हें खुद की ज़िंदगी जीने दीजिए। You may give them your love, आप उन्हें अपना प्यार दीजिए बट अपने ख्याल नहीं दीजिए, ख्याल भी दीजिए लेकिन उन पर थोपिए मत, for they have their own thoughts, because उनके भी खुद के कुछ ख्यालात हैं जिनको पूरा करना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इसी के साथ वो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को यहाँ से जाने के लिए हाँ कर देते हैं। And the chapter comes and आइए देखते हैं बच्चे सवाल को। In which standard was when, when the new teacher with the conservative mindset had come to the class? तो बच्चे वो सेवेंथ क्लास में थे जब वो नए टीचर उनके क्लास में आते हैं और उनको बोलते हैं जाकर पीछे बैठ जाइए। The name of the marriage site situated in the middle of the pool near the Abdul Kalam's house was बेटा कल्याणा वंचा, राम तीर्था, तीर्था भारती या राम मंदिर। तो बच्चे करेक्ट आंसर है रामा तीर्था। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल, Siva Subramania's expectations from Abdul Kalam was कि <clears throat> अब्दुल कलाम भी हाईली एजुकेटेड लोग जैसे बने ताकि कोई भी उनको उनके रिलीजन के आधार के ऊपर डिस्क्रिमिनेट ना कर सके, कोई भी उन्हें ये ना बोल सके कि भैया तुम क्योंकि दूसरे कास्ट से बिलोंग करते हो तो हम तुम्हें आगे नहीं बढ़ने देंगे। एंड वो हमने देखा ही है कि doctor APJ Abdul Kalam despite being the fact कि हमारी कंट्री में कुछ ना कुछ चीज़ें चलती ही रहती हैं, he was one of the most loved person from our country. Which author's line did Abdul's father quote in the end of the chapter? तो बच्चे आप लोगों को पता है उन्होंने खालिल गिबरन की लाइन बोली कि इंसान जो है, पेरेंट्स जो है वो बच्चों के माँ बाप तो हैं लेकिन वो उन्हें एक हद तक उनकी ज़िंदगी को रोक सकते हैं, उससे आगे नहीं। अब्दुल के फादर किन में बिलीव करते थे? Freedom of thoughts, communal differences, caste system या सुपर नेचुरल पावर। तो उनके पापा कहते थे कि हर इंसान के खुद के भी कुछ ख्याल हैं और उनको उनके खुद के ख्यालों के हिसाब से जीने देना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। India will build their own India, Indians will build their own India, ये लाइन कितने, किसने बोली? तो बच्चे ये लाइन महात्मा गांधी ने बोली थी हमारे चैप्टर में जब वो बात कर रहे थे इंडिया के फ्रीडम की। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। ये बच्चे आप लोगों का होमवर्क रहेगा कि अब्दुल शिवा सुब्रमण्यम अय्यर का एम क्या था। एंड इसके साथ एक और question, that one is this one. ये दोनों क्वेश्चन बच्चे आप लोगों के होमवर्क रहेंगे जो आप लोगों को करने हैं। एंड इसी के साथ we are at the end of the today's class बच्चों, and I hope you guys have understood the lecture and With this समय आ गया है भैया मेरा आप लोगों से विदा लेने का और आज की क्लास को यहीं पर ख़त्म करने का। तो थैंक यू ऑल। मैं कुछ और क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क में छोड़ूंगी जो आप लोग कर सकते हैं। एंड विद दिस बच्चे I would like to end today's lecture. I hope you guys have understood this. बच्चे इसका DPP आप लोगों को प्रॉबेबली मिल जाएगा, तो मैं चाहती हूँ कि आप इसका DPP एक बार लगा लीजिए ताकि ये चैप्टर आपको और क्लियर हो जाए। With this I would like to give you good bye. तो मैं निहारिका बच्चों आप लोगों को मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। तब तक के लिए भाई पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Good bye everybody.